कई बार तो उन चुन्नियों को हम दूसरे नए सूट पर यूज़ कर लेते हैं, लेकिन कई चुन्नियाँ ऐसी होती हैं जैसे वो प्रिंटेड चुन्नियाँ वो दूसरे सूटों पर जाती नहीं हैं, तो ऐसे में इन चुन्नियों का क्या किया जाए। चलिए आज बताती हूँ उनका एक अच्छा सा यूज़ जो आपको बेहद पसंद आएगा। जिन चुन्नियों का हमें यूज़ पता नहीं, उन चुन्नियों से हमने बहुत अच्छे से काफ्तान बना लेते हैं और इनका अच्छे से यूज़ भी हो पाता है। गर्मियों में ये बहुत ही ठंडे ठंडे कूल कूल लगते हैं, या कभी भी आप नाइट वेयर के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा है इसे बनाना, सिर्फ छोटी छोटी ट्रिक्स हैं जिन्हें फॉलो कीजिए, बहुत ही बढ़िया ये बनकर तैयार हो जाते हैं। और बच्चा लोग कैसे हो, चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। आज एक सरल तरीका बताऊंगी जिससे आप भी इसे बना पाएंगे। मैंने एक चुन्नी ली है, किसी भी टाइप के आप चुन्नी ले सकते हैं। उसे डबल करके पहले जितना आपको नेकलाइन चाहिए उतना निशान लगा लीजिए। और हाँ बच्चों, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट उसे सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करना टोटल फ्री है। हम इसमें यूज़ करेंगे कोई भी टाइप की लेस। लेस से इसकी सुंदरता कई गुना बढ़ जाएगी। आप जब इस तरीके से पुरानी चुन्नी से बढ़िया सा काफ्तान बनाकर अपने हाथों से पहनेंगे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि खुद की बनाई हुई चीज़ पहनना बहुत ही अच्छा लगता है। अब सबसे पहले वैसे तो इसका नेकलाइन पहले बनाना चाहिए, लेकिन मैं नेकलाइन इसका बाद में बनाऊंगी। सबसे पहले दोनों साइड की जो सिलाइयां हैं, ये जो मैंने निशान लगाया है, वहाँ पर आप इसे बंद कर दीजिए। जैसे ही इसकी सिलाई लग जाएगी, अब हमें क्या करना है, अब चुन्नी के चारों तरफ इस तरह कपड़े को लेस के ऊपर रखते हुए सिलाई लगा दें। जब ये काम हो जाए तो बारी आती है नेकलाइन की। चारों तरफ लेस लगने के बाद ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगने लगता है। आप मुझे सुनने से ज़्यादा इसे देखने पर ज़्यादा ध्यान दें तो आपको बहुत जल्दी समझ में आएगा। नेकलाइन का जो हमने निशान लगा के रखा है, पहले बैक साइड में हमें जितना नेकलाइन चाहिए उतना कट कीजिए, उसके बाद फ्रंट का आप नेकलाइन को कट कर लीजिए। अब आप एक कोई दूसरा कपड़ा लीजिए जो हम अंदर की तरफ इसे मोड़ेंगे। मेरे पास आज सेम कलर का नहीं है तो मैंने दूसरे कलर का लिया है, ग्रे कलर का। आप कोई भी कलर का कपड़ा लेंगे वैसे भी वो अंदर ही छुपेगा। तो अब हमें क्या करना है, सिर्फ इस कपड़े को निशान लगाकर नेकलाइन की तरह कट करना है। वैसे तो आप इस कपड़े से भी काम चला सकते हैं, पर अगर आपके पास भी बकरम है तो उससे ना इस नेकलाइन की फिटिंग बहुत ही अच्छी सुंदर आ जाती है। जैसे कि हम बुटीक में अपने कपड़ों को सिलवाते हैं तो उस नेकलाइन का जो शो होता है इसी टाइप के बकरम से ही होता है। यहाँ मैंने वो बकरम लिया है जिस पर कपड़ा चिपक जाता है, तो मैंने यहाँ पर प्रेस गरम कर दी है। बकरम को उल्टा करके कपड़े के ऊपर मैंने पहले प्रेस करके उसे चिपका दिया है। इससे हमें नेकलाइन बनाने में बहुत आसानी होती है, कहीं इधर-उधर नहीं हिलता।
नेकलाइन ही मेन चीज़ होती है, अगर हमने उसे सही नहीं बनाया तो पूरे कपड़े का शो खराब हो जाता है। तो इस तरीके से जब वो चिपक जाता है बकरम इसके ऊपर, तो अब आप उसे कट कर लीजिए। ये बकरम आपको किसी भी शॉप पर आसानी से, जहाँ पर धागे वागे मिलते हैं वहाँ पर आराम से आपको ये मिल जाएगा। अब बारी आती है हम अपने काफ्तान के नेक पर इसे कैसे चिपकाएं। पहले कच्चे टाके से इसे चिपका दीजिए, फिर उसके ऊपर इस सिलाई मशीन से इसे पक्का कर लीजिए। अब इसे हमें बारी आती है इसे फोल्ड करने की। यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक देती हूँ, जहाँ जहाँ हमने सिलाई लगाई है वहाँ थोड़ी थोड़ी जगह पर आप छोटे छोटे कैंची से कट कर लीजिए, जिससे आप जब फोल्ड करेंगे तो बहुत ही आसानी से उसकी फिटिंग आएगी। आपने देखा ये नेकलाइन कितने अच्छे से फिटिंग में आ गया है। मैंने पीछे से भी इसकी कच्चे टाकों से सिलाई लगा दी है, बाद में आप आराम से इसकी तुरपन कर सकते हैं। अब इस काफ्तान की और ज़्यादा सुंदरता बढ़ाने के लिए जो हमारे पास बची हुई लेस है उसे हम नेकलाइन पे लगा देते हैं। इस तरीके से ये सुंदर सा काफ्तान बनकर तैयार हुआ है। आप यहाँ देखेंगे स्काई ब्लू कलर की भी मेरे पास ये चुन्नी थी जिसमें मैंने काफ्तान पहले से ही एक बनाकर रखा है। इसमें लेस मेरे पास ज़्यादा थी तो जो साइड से हमने सिलाइयाँ लगाई हैं वहाँ पर भी मैंने इसमें लेस लगा दी है। अगर आपके पास भी लेस ज़्यादा हो तो यहाँ साइड से भी आप इस तरीके से लेस लगा देंगे तो इसकी सुंदरता और ज़्यादा बढ़ जाएगी। आप इस काफ्तान को गाउन के तौर पर जैसे नाइट वेयर पहनते हैं उसमें यूज़ कर सकते हैं, जीन्स के ऊपर पहन सकते हैं या फिर पैंट के ऊपर पहन सकते हैं। बहुत सुंदर लगते हैं और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं।
आपको ये ट्रिक कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।